युहन्ना की प्रकाशित वाक्य अध्याए ए येशु मसी का प्रकाशित वाक्य जो उसे परमेश्वर ने इसलिए दिया कि अपने दासों को वे बातें जिनका शिग्र होना अवश्य है दिखाए उसने अपने स्वर्ग दूत को भेज कर उसके द्वारा अपने दास युहन्ना को बताया जिसने परमेश्वर के वचन और येशु मसीही की गवाही अर्थार्थ जो कुछ उसने देखा था उसकी गवाही दी धन्य है वे जो इस भविश्य द्वानी के वजन को पढ़ता है और वे जो सुनते हैं और इसमें लिखी हुई बातों को मानते हैं क्योंकि समय निकट आया है युहन्ना की ओर से आसिया की साथ कलिसियाओं के नाम उसकी ओर से जो है और जो था और जो आने वाला है और उन साथ आत्माओं के ओर से जो उसके सिंगासन के सामने हैं और येश्यू मसीह की ओर से जो विश्वास युग साक्षी और मरे हुओं में से जी उठने वालों में पहिलाटा और पृत्वी के राजाओं का हाकिम है। तुम्हें अनुग रहे और शान्ती मिलती रहे जो हम से प्रेम रखता है और जिसने अपने लोहू के द्वारा हमें पापों से छोड़ाया है और हमें एक राज्ये और अपने पिता परमेश्वर के लिए याजक भी बना दिया उसी की महिमा और पराक्रम युगान उ युग आमीन देखो वह बादनों के साथ आने वाला है और हर एक आख उसे देखें वरंच जिन्होंने उसे बेदा था वे भी उसे देखेंगे और प्रिध्वी के सारे कुल उसके खारुण चाति पीटेंगे युग हां आमीन प्रहु परमेश्वर वो जो है और जो था और जो आं वाला है, जो सर्व शक्ति मान है, ये कहता है कि मैं ही अल्फा और उमेगा हूं। मैं योहन्ण जो तुम्हारा भाई और येशु के कलेश और राज्य और धीरज में तुम्हारा सह भागी हूं। परमेश्वर के वचन और येश्व की गवाही के कारण पत्मुस नाम टापू में था। मैं प्रभू के दिन आत्मा में आ गया। और अपने पीछे तुरही का सा बड़ा शब्द ये कहते सुना। जो कुछ तु देखता है उसे फुस्तक में लिख कर सातों कलीसियाओं के पास भेज दे अर्थात इफिसुस्क और समुर्ना और पिरगमुन और थुआतीरा और सरदीस और फिल्दिल्फिया और लौदीकिया के पास। और मैंने उसे जो मुझसे बोल रहा था देखने के लिए अपना मुँ फेरा और पीछे घूम कर मैंने सोने की साथ दीवटें देखी और उन दीवटों के बीच में मनुष्य के पुत्य सरीखे एक पुरुष को देखा जो पाउं तक का वस्तर पहने और छाती पर सुनेला पटका बांधे हुए था उसके सिर और बाल श्वेइत उम वरन पाले के से उच्वल थे और उसकी आँखें आग की जौला की नाई थी और उसके पाउं उत्तम पीतल के समान थे जो मानों भट्टी में तपाए गए हों और उसका शब बहुत जल के शब्द की नाई था और वो अपने दाही ने हाथ में साथ तारे लिये हुए था और उसके मुख से जोखी दोधारी दलवार निकलती थी और उसका मुँ ऐसा प्रज्वलिधा जैसा सूर्य कड़ी धूप के समय चबकता है जब मैंने उसे देखा तो उसके पैरों पर मुर्दा सागे पड़ा और उसने मुझ पर अपना दाहीना हाथ रख कर ये कहा कि मत डर मैं प्रथम और अंतिन और जीवता हूँ मैं मर गया था और अब देख मैं युगान युग जीवता हूँ और मृत्यू और अधुलोग की कुझियां मेरे ही पास है इसलिए जो बातें तूने देखी हैं और जो बातें हो रही हैं और जो इसके बाद होने वाली हैं उन सब को लिख लिए अर्थात उन साथ तारों का भेद जिनहें तूने मेरे दहिने हाथ में देखा था और उन साथ सोने की दीवटों का भेद वे साथ तारे सातों कलीसियाओं के दूथ हैं और वे साथ दीवट साथ कलीसियाएं हैं अध्याए दो इफिसुस की कलीसिया के दूथ को ये लिख जो साथों तारे अपने दहिने हाथ में लिए हुए हैं और सोने की साथों दीवटों के बीच में फिरता हैं वो ये कहता है कि मैं तेरे काम और परिश्रम और तेरा धीरज जानता हूँ और ये भी कि तू बुरे लोगों को तो देख नहीं सकता और जो अपने आपको प्रेरित कहते हैं और है नहीं उन्हें तूने परक कर जूठा पाया और तू धीरज धरता है और मेरे नाम के लिए दुख उठाते उठाते धका नहीं पर मुझे तेरे विरुद्ध ये कहना है कि तूने अपना पहला सा प्रेम छोड़ दिया है सुचेत कर कि तू कहां से गिरा है और मन भिरा और पहले के समान काम कर यदि तू मन न फिराएगा तो मैं तेरे पास आकर तेरी दीवट को उस स्थान से हटा दूँगा पर हां तुझ में ये बात तो है कि तू निकुलैयों के कामों से घ्रिना करता है जिन से मैं भी घ्रिना करता हूँ जिसके कान हूँ वो सुन ले कि आत्मा कलीसियाओं से क्या कहता है जो जय पाए मैं उसे उस जीवन के पेड़ में से जो परमिश्वर के स्वर्ग लोक में है फल खाने को दूँगा और समुर्णा की कलीसिया के दूद को ये लिक जो प्रथम और अंतिम है जो मर गया था और अब जीवित हो गया है वो ये कहता है कि मैं तेरे कलेश और दरिद्रता को जानता हूँ परंतु तू धनी है और जो लोग अपने आपको यहूदी कहते हैं और है नहीं पर शैतान की सभा हैं उनकी निंदा को ही जानता हूँ जो दुख तुझको जेलने होंगे उनसे मत डर क्योंकि देखो शैतान तुम में से कितनो को जेल खाने में डालने पर है ताकि तुम पर्खे जाओ और तुम्हें दस दिन तक कलेश उठाना होगा प्राण देने तक विश्वासी रह तो मैं तुझे जीवन का मुक्ट दूँगा जिसके कान हों वो सुन ले के आत्मा कलीसियाओं से क्या कहता है जो जय पाए उसको दूसरी मृत्यु से हानी न पहुँचेगी और पिरगमुन की कलीसिया के दूद को ये लिख जिसके पास दो धारी और चोखी तलवार है वो ये कहता है कि मैं ये तो जानता हूँ कि तू वहां रहता है जहां शैतान का सिंहासन है और मेरे नाम पर स्थर रहता है और मुझ पर विश्वास करने से उन दिनों में भी पीछे नहीं हटा जिन में मेरा विश्वास योग्य, साक्षी, अन्तिपास तुम में उस स्थान पर घात किया गया जहां शैतान रहता है पर मुझे तेरे विरुद बातें कहनी तो कि तेरे यहां कितने तो ऐसे हैं जो विलाम की शिक्षा को मानते हैं जिसने बालाग को इसराइलियों के आगे ठोकर का कारण रखना सिखाया कि वे मूरतों के बलिदान खाएं और वे विचार करें वैसे ही तेरे यहां कितने तो ऐसे हैं जो निगुलाईयों की शिक्षा को मानते हैं सुमन फिरा नहीं तो मैं तेरे पास शिग्र ही आकर अपने मुख की तलवार से उनके साथ लडूँगा जिसके कान हूँ वो सुन ले के आत्मा कलीसियाओं से क्या कहता है जो जय पाए उसको मैं गुप्त मन्ना में से दूँगा और उसे एक श्वेद पत्थर भी दूँगा और उस पत्थर पर एक नाम दिखा हुआ होगा जिसे उसके पाने वाले के सिवाए और कोई न जानेगा और थुआ तीरा की कलीसिया के दूद को ये लिख परमेश्वर का पुत्र जिसकी आँखें आग की ज्वाला की नाई और जिसके पाउ उत्तम पीतल के समान है ये कहता है की मैं तेरे कामों और प्रेम और विश्वास और सेवा और धीरज को जानता हूँ और ये भी कि तेरे पिछले काम पहिलों से बढ़कर है पर मुझे तेरे विरुद्ध ये कहना है कि तू उस स्त्री इजे बेल को रहने देता है जो अपने आपको भविश्य द्वक्तिन कहती है और मेरे दासों को व्यविचार करने और मूरतों के आगे के बलिदान खाना सिकला कर भरमाती है मैंने उसको मन फिराने के लिए अवसर दिया पर वो अपने व्यविचार से मन फिराना नहीं चाहती देख मैं उसे खाट पर डालता हूँ और जो उसके साथ व्यविचार करते हैं यदि वे भी उसके से कामों से मन न फिराएंगे तो उन्हें बड़े क्लेश में डालूँगा और मैं उसके बच्चों को मार डालूँगा और तब सब कलिस्याएं जान लेंगी कि हिर्दे और मन का परखने वाला मैं ही हूँ और मैं तुम में से हर एक को उसके कामों के अनुसार बदला दूँगा पर तुम थुआ तीरा के बाकी लोगों से जितने इस शिक्षा को नहीं मानते और उन बातों को जिन्हें शैतान की गहरी बातें कहते हैं नहीं जानते ये कहता हूँ कि मैं तुम पर और बोज न डालूँ पर हाँ जो तुम्हारे पास है उसको मेरे आने तक धामे रवो जो जय पाए और मेरे कामों के अनुसार अंत तक करता रहे मैं उसे जाथ जाथी के लोगों पर अधिकार दूँगा और वो लोहे का राज दंड दिये हुए उन पर राज्य करेगा जिस प्रकार कुम्हार के मिट्टी के बरतन चकना जूर हो जाते हैं जैसे कि मैंने भी ऐसा ही अधिकार अपने पिदा से पाया है और मैं उसे भोर का तारा दूँगा जिसके कान हूँ वो सुन ले के आत्मा कलीसियाओं से क्या कहता है अध्याए तीन और सरदीस की कलीसिया के दूद को ये लिख जिसके पास परमेश्वर की साथ आत्माएं और साथ तारे हैं वो कहता है कि मैं तेरे कामों को जानता हूँ कि तू जीवता तो कहलाता है पर है मरा हुआ जागरत रह और उन वस्तूओं को जो बाकी रह गई हैं और जो मिटने को थी उन्हें द्रिड कर तो कि मैंने तेरे किसी काम को अपने परमेश्वर के निकट पूरा नहीं पाया सुचेत कर कि तू ने किस रीती से शिक्षा प्राप्त की और सुनी थी और उसमें बना रह और मन फिरा और यदि तू जागरत न रहेगा तो मैं चोर की नाई आ जाओंगा और तू कदा भी न जान सकेगा कि मैं किस घड़ी तुझ पर आ पड़ोगा पर हाँ सरदीस में तेरे यहां कुछ ऐसे लोग हैं जिन्होंने अपने अपने वस्त्र अशुद्र नहीं किये विश्वेत वस्त्र पहिने हुए मेरे साथ खूमेंगे क्योंकि वे इस योग्य हैं जो जय पाए उसे इसी प्रकार श्वेत वस्त्र पहिनाया जाएगा और मैं उसका नाम जीवन की पुस्तक में से किसी रीति से न काटूंगा पर उसका नाम अपने पिता और उसके स्वर्ग दूतों के सामने मान लूँगा जिसके कान हूँ वो सुन ले के आत्मा कलीसियाओं से क्या कहता है और फिले दिल्फिया की कलीसिया के दूद को ये लिख जो पवित्र और सत्य है और जो दाउद की कुंजी रखता है जिसके खोले हुए को कोई बंद नहीं कर सकता और बंद किये हुए को कोई खोल नहीं सकता वो ये कहता है कि मैं तेरे कामों को जानता हूँ देख मैंने तेरे सामने एक द्वार खोल रखा है जिसे कोई बंध नहीं कर सकता कि तेरी सामर्थ थोड़ी सी है और तूने मेरे वचन का पालन किया है और मेरे नाम का इनकार नहीं किया देख मैं शैतान के उन सभावालों को तेरे वश में कर दूँगा जो यहूदी बन बैठे हैं पर है नहीं वरन जूट बोलते हैं देख मैं ऐसा करूँगा कि वे आकर तेरे चरणों में दंडवत करेंगे और ये जान लेंगे कि मैंने तुझ से प्रेम रखा है तूने मेरे धीरज के वचन को थामा है इसलिए मैं भी तुझे परिक्षा के उस समय बचा रखूँगा जो प्रित्वी पर रहने वालों के पर रखने के लिए सारे संसार पर आने वाला है मैं शिग्र ही आने वाला हूँ जो कुछ तेरे पास है उसे थामे रह कि कोई तेरा मुकट छीन न ले जो जय पाई उसे मैं अपने परमेश्वर के मंदिर में एक खंबा बनाऊंगा और वो फिर कभी बाहर न निकलेगा और मैं अपने परमेश्वर का नाम और अपने परमेश्वर के नगर अर्थात नए यरुशलीम का नाम जो मेरे परमेश्वर के पास से स्वर्ग पर से उतरने वाला है और अपना नया नाम उस पर लिखूंगा जिसके कान हूँ वो सुन ले के आत्मा कलीसियाओं से क्या कहता है और लौदीग्या की कलीसिया के दूद को ये लिख जो आमीन और विश्वास योग्य और सच्चा गवा है और परमेश्वर की स्रिष्टी का मूल कारण वो ये कहता है की मैं तेरे कामों को जानता हूँ कि तू न तो ठंडा है और न गर्म भला होता कि तू ठंडा या गर्म होता सो इसलिए कि तू गुन गुना है और न ठंडा है और न गर्म मैं तुझे अपनी मूमे से उगलने पर हूँ तु जो कहता है कि मैं धनी हूँ और धन्वान हो गया हूँ और मुझे किसी वस्तु की घटी नहीं और ये नहीं जानता कि तु अभागा और तुच्छ और कंगाल और अंदा और नंगा है इसलिए मैं तुझे सम्मती देता हूँ ये आग में ताया हुआ सोना मुझे से मोल ले कि धनी हो जाए और श्वेत वस्त्र ले ले कि पहिन कर तुझे अपने नंगे पन की लज्जा न हो और अपनी आँखों में लगाने के लिए सुर्मा ले कि तु देखने लगे मैं जिन जिन से प्रीती रखता हूँ उन सब को उलाहना और ताड़ना देता हूँ इसलिए सरगर्म हो और मन फिरा हूँ देख मैं द्वार पर खड़ा हुआ खटकटाता हूँ यदि कोई मेरा शब्द सुनकर द्वार खोलेगा तो मैं उसके पास भीतर आकर उसके साथ भोजन करूँगा और वो मेरे साथ जो जय पाए मैं उसे अपने साथ अपने सिंधासन पर बैठाऊंगा जैसा मैं भी जय पाकर अपने पिता के साथ उसके सिंधासन पर बैठ गया जिसके कान हूँ, वो सुन ले के आत्मा कलीसियाओं से क्या कहता है अध्याए चार इन बातों के बाद जो मैंने द्रिष्टी की तो क्या देखता हूँ, कि स्वर्ग में एक द्वार खुला हुआ है और जिसको मैंने पहले तुरही के से शब्द से अपने साथ बातें करते सुना था वही कहता है कि यहाँ उपर आजा, मैं वे बाते तुझे दिखाऊंगा जिनका इन बातों के बाद पूरा होना अवस्य है और तुरंत मैं आत्मा में आ गया और क्या देखता हूँ, कि एक सिहासन स्वर्ग में धरा है और उस सिहासन पर कोई बैठा है और जो उस पर बैठा है, वो यशब और मानिक सा दिखाई पड़ता है और उस सिहासन के चारों ओर मरकत सा एक मेग धनुष दिखाई देता है और उस सिहासन के चारों ओर चौबीस सिहासन है और इन सिहासनों पर चौबीस प्राची श्वीत वस्त्र पहने हुए बैठे है और उनके सिरों पर सोने की मुकट है और उस सिहासन में से बिजलिया और गर्चन निकलते है और सिहासन के सामने आग ते साथ धीपक जल रहे हैं, ये परमिश्वर की साथ आत्माए है और उस सिहासन के साम में मानो बिल्लावर के समान काँच कासा समुद्र है और सिहासन के बीच में और सिहासन के चारो ओर चार प्राणी है जिनके आगे पीछे आखे ही आखे है पहला प्राणी सिह के समान है और दूसरा प्राणी बचडी के समान है तीसरा प्राणी का मुँ मनुष्य कासा है और चाथा प्राणी उड़ते हुए उकाब के सबान है और चारों प्राणियों के छे छे पंक हैं और चारों ओर और भीतर आखें ही आखें हैं और वे रात दिन बिना विश्राम लिये ये कहते रहते हैं के पवेत्र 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 प्रभु परमेश्वर सर्व शक्तिमान जो था और जो है और जो आने वाला है और जब वे प्राणि उसकी जो सिहासन पर पैठा है और जो युगान युग जीवता है महिमा और आदर और धन्यवाद में तब चोविसों प्राचीन सिहासन पर बैठने वाले के सामने मुधिर पढ़ेंगे और उसे जो युगावन युग जीवता है प्रणाम करेंगे और अपने अपने मुकुर्ष सिहासन के सामने ये कहते हुए डाल देंगे कि हे हमारे प्रभू और परमेशु तू ही महिमाद और आदर और सामर के योग है क्योंकि तू ही ने सब वस्तों सिर्जी और वे तेरी ही इच्छा से थी और सिर्जी गई अध्याए पांच और जो सिहासन पर बैठा था मैंने उसके दाहिने हाथ में एक पुस्तक देखी जो भीतर और बाहर लिखी हुई थी और वो साथ मोहर लगा कर बंद की गई थी फिर मैंने एक बलवंत स्वर्ग दूत को देखा जो उचे शब्द से ये प्रचार करता था कि इस पुस्तक के खोलने और उसकी मुहरे तोड़ने योग ये कौन है और ना स्वर्ग में ना पृत्वी पर ना पृत्वी के नीचे कोई उस पुस्तक को खोलने या उस पर दृष्टी डालने की योग निकला और मैं फूट फूट कर रोने लगा क्योंकि उस पुस्तक को खोलने या उस पर दृष्टी करने की योग कोई ना मिला तब उन प्राचीनों में से एक ने मुझसे कहा मत रो देख यहुदा की गोत्र का वो से जो दावत का मूल है उस पुस्तक को खोलने और उसकी सातों मोरे तोड़ने के लिए जैवन्त हुआ है और मैंने उस सिहासन और चारों प्राणियों और उन प्राचीनों के बीच में मानो एक बदखिया हुआ मेमना खड़ा देखा उसके साथ सीम और साथ आखे थी ये परमेश्वर की सातों आत्माएं हैं जो सारी पृत्वी पर भीजी गई है उसने आकर उसके दाविने हाथ से जो सिहासन पर बैठा था वो पुस्तक ले ली और जब उसने पुस्तक ले ली तो वे चारों प्राणी और चौबीसों प्राचीन उस मेमने के सामने गिर पड़े और हर एक के हाथ में वीना और धूप से भरे हुए सोने के कटोरे थे ये तो पवित्र लोगों की प्रार्थनाएं हैं और वे ये नया गीत गाने लगे के तो इस पुस्तक के लेने और उसकी महर खुरने के योग हैं क्योंकि तूने वध होकर अपने लहू से हर एक कुल और धाशा और लोग और जाती में से परमेशर के लिए लोगों को मोल लिया हैं और उन्हें हमारे परमेशर के लिए एक राज्ये और याजक बनाया और वे प्रति पर राज्ये करते हैं जब मैंने देखा तो उस सिहासन और उन प्राणियों और उन प्राचियों की चारों ओर बहुत से स्वर्गदूत का शब्द से थे जिनकी ग्रिती लाखों और करोडों की थी वे उची शब्द से कहते थे की वध किया हुआ मेवनही सामध और धन और क्यान और शक्ति और आदर और महिमा और धन्रिवा के योगे फिर मैंने स्वर्ग में और पृत्वी पर और पृत्वी के नीची और सबुद्र की सब स्रेजी हुई वर्सी और सब कुछ को जो उनमें है ये कहते सुना कि जो सिहासन पर बैठा है उसका और मेमने का धन्यवाद और आदर और महिमा और राज्ये युगोन युग रहे और चारो प्राणियों ने आमी कहा और प्राचीरों ने गिरकर तंडवत किया अध्याए चैए फिर मैंने देखा कि मेमने ने उन साथ मोहरों में से एक को खोला और उन चारों प्राणियों में से एक का गर्जन का सा सब सुना कि और मैंने द्रिष्टी की और देखा एक श्वेत घोड़ा है और उसका सवार धनुष लिये हुए है और उसे एक मुकुट दिया गया और वो जय करता हुआ निकला कि और भी जय प्राप्त करें जब उसने दूसरी मोहर खोली तो मैंने दूसरे पराणी को ये कहते सुना कि फिर एक और घोड़ा निकला जो लाल रंका था उसके सवार को ये अधिकार दिया गया कि प्रित्वी पर से मेल उठा ले ताकि लोग एक दूसरे को बद करें और उसे एक बड़ी दलवार दी ग तीसरी मोहर खोली तो मैंने तीसरे पराणी को ये कहते सुना कि और मैंने दृष्टी की और देखो एक काला घोड़ा है और उसके सवार के हाथ में एक तराजू है और मैंने उन चारों पराणीों के बीच में से एक शब्द ये कहते सुना के तीनार का सेर मखर केवी और तीनार का तीन सेर जब और देखो और दाक रस की हानी न करना जब उसने चौधी बहुर खोली तो मैंने चौधे पराणी का शब्द ये कहते सुनाती और मैंने द्रिष्टी की और देखो एक पीला सा घोड़ा है और उसके सवार का नाम मृत्यो है और अधो लोग उसके पीछे पीछे और उन्हें पृत्वी की एक चौथाई पर ये अधिकार दिया गया कि तलबार और अकाल और मरी और पृत्री के वनपश्वो के द्वारा लोगों को मार डाने जब उसने पांचवी मुहर खोली तो मैंने वेधी के नीचे उनके प्राणों को देखा जो परमेश्वर के वचन के कारण और उस कवाही के कारण जो उन्होंने दी थी बद किये गए थे और उन्होंने बड़े शब्द से पुकार कर कहा हे स्वामी हे पवित्र और हे सत्य तु कब तक न्याय न करेगा और पृत्वी के रहने वालों से हमारे लोहु का पल्टा कब तक न लेगा और उन्में से हर एक को श्वेई तवस्त्र दिया गया और उनसे कहा गया के कि और थोड़ी देर तक विश्रान करो जब तक कि तुम्हारे संगितास और भाई जो तुम्हारी नाई वत्थ होने वाले हैं उनकी भी गिनती पूरी ना हो ले जब उसने छट्री मुहर खोली तो मैंने देखा कि एक बड़ा भूई डोर हुआ और सूर्य कम्मर की नहीं काला वो पूरा जंद्रमा लोहु का साथ और आकाश के तारे पृत्वी पर ऐसे गिर पड़े जैसे बड़ी आधी से हिलकर अंजीर के बेड़ में से कच्चे प्र जड़ते हैं और आकाश ऐसा सरक गया जैसा पत्र लपेटने से सरक जाता है और हर एक पहार और टापू अपने अपने स्थान से टल गया और पृत्वी के राजा और प्रधान और सरदार और धन्वान और सामर्थी लोग और हर एक दास और हर एक स्वतंत्र पहाणों की थोहों में और चटानों में जा ज़ते और पहाड़ों और चटानों से कहने लगे के हम पर गिर पड़ो और हमें उसके मूँ से जो सिंधासन पर पैटा और मेंने के पुकॉप से चिपा लो क्योंकि मेंने के पुकॉप का भयारत दिना पहुचा है अब कौन पहर सकता है अध्याय साथ इसके बाद मैंने पृत्वी के चारों कोनों पर चार स्वर्ग दूद खड़े देखे वे पृत्वी की चारों हवाओं को थामे हुए थे ताकि पृत्वी या समुद्र या किसी पेड़ पर हवा ना चले फिर मैंने एक और स्वर्ग दूद को जीवते परमेश्वर की मुहर लिये हुए पूरब से उपर की ओर आते देखा उसने उन चारों स्वर्ग दोतों से जिन्हें पृत्वी और समुद्र की हानी करने का अधिकार दिया गया था उचे शब्द से पुकार कर कहा जब तक हम अपने परमेश्वर के दासों के माथे पर मुहर न लगा दें तब तक पृत्वी और समुद्र और पेड़ों को हानी न पहुचाना और जिन पर मुहर दी गई मैंने उनकी गिंती सुनी कि इसराइल की संथानों के सब गोत्रों में से एक लाख चौालिस हजार पर मुहर दी गई यहूदा के गोत्र से बारह हजार पर मुहर दी गई रुबेन के गोत्र में से बारह हजार पर, गाद के गोत्र में से बारह हजार पर, आशेर के गोत्र में से बारह हजार पर, नप्ताली के गोत्र में से बारह हजार पर, मनशिख के गोत्र में से बारह हजार पर, शमाउन के गोत्र में से बारह हजार पर, लेवी के गोत्र में इसके बाद मैंने द्रिष्टी की और देखो हर एक जाती और कुन और लोग और भाशा में से एक ऐसी बड़ी भीड जिसे कोई गिन नहीं सकता था श्वेट वस्त्र पहने और अपने हाथों में खजूर की डालियां लिये हुए सिहासन के सामने और मेमने के सामने खड़ी है वो बड़े शब्द से पुकार कर कहती है कि उद्धार के लिए हमारे परमेश्वर का जो सिहासन पर बैठा है और मेमने का जैजैकार हो सारे स्वर्गदू उस सिहासन और प्राचीनों और चारों प्राणियों के चारों ओर खड़े हैं फिर वे सिहासन के सामने मुँ के बल किरपड़ और परमेश्वर को दंडवत करके कहा आमीन हमारे परमेश्वर की स्तुति और महिमा और ग्यान और धन्नवान और आदर और सामन्थ और शक्ति युगान युग बनी रहे आमीन इस पर प्राचीनों में से एक ने मुझसे कहा ये श्वेट वस्त्र पहने हुए कौन है वे कहां से आ रहे है मैंने उससे कहा हे स्वामी तू ही जानता है उसने मुझसे कहा ये वे है जो उस बड़े कलेश में से निकल कर आए इन्होंने अपने वस्त्र मेमने के लहू में धोकत श्वेट दिये इसी कारण वे परवेश्वर के सेहासन के सामने और उसके मंदिर में दिन रात उसकी सेवा करते और जो सेहासन पर बैठा है वो उनके उपत अपना तंबू तानेगा वे फिर भूके और प्यासे ना होंगी पर ना उन पर धूप ना कोई तबन पड़ेगी क्योंकि मेंना जो सेहासन के बीट में है उनकी रख्वानी करेगा और उन्हें जीवन रूपी जल के शुरोतों के पास ले जाया करेगा और परमेश्वर उनकी आखों से सब आशू पोच्छडा देगा अध्याए आठ जब उसने सातवी मुहर खोली तो स्वर्ग में आध घडी तक सन्नाटा चागया मैंने उन सातों स्वर्ग दूतों को जो परमेश्वर के सामने खड़े रहते हैं देखा और उन्हें सात तुर्याँ दी गई फिर एक आव स्वर्ग दूत सोने का धूप दान लिये हुए आया और वेदी के निकट खड़ा हुआ और उसको बहुत धूप दिया गया कि सब पवित्र लोगों की प्रार्थनाओं के साथ उस सोन हली वेदी पर जो सिहासन के सामने है चड़ाही और उस धूप का धूआ पवित्र लोगों की प्रार्थनाओं सहीद स्वर्ग दूत के हाथ से परमिश्वर के सामने पहुँच गया और स्वर्ग दूत ने धूप दान ले पर उसमें वेदी की आग भरी और प्रिथी पर डाल दे और गर्जन और शब्द और बिजलियां और भूई डोल होने लगा और वे सातों स्वर्ग दूत जिनके पास सात तुरियां थी फोकने को तैयार हुए पहले स्वर्ग दूत ने तुरह भूख और लोहु से मिले हुए औले और आग उत्पन दे और पृत्वी पर डाले गए और प्रित्वी की एक तिहाई चल गए और पेड़ों की एक तिहाई चल गए और सब हरी घास भी जल गए और दूसरी स्वर्ग दूत ने तो देखूं की तो मानो आग सा जलता हुआ एक बड़ा पहाड समुद्र में डाला गया और समुद्र का एक तिहाई लोहू हो गया और समुद्र की एक तिहाई स्रिजी हुई वस्तुएं जो सजीव थी मर गए और एक तिहाई जहाज नाश हो गए और तीसरी स्वर्ग दूत ने तुरही फूंकी और एक बड़ा तारा जो मशाल की नाई जलता था स्वर्ग से तूटा और नदियों की एक तिहाई पर और पानी के स्ष्रोतों पर आपड़ और उस तारे का नाम नाग दौना कहलाता है और एक तिहाई पानी नाग दौना सा कड़वा हो गया और बहुतेरे मनुष्य उस पानी के कड़वे हो जाने से मर गए और चौथे स्वर्ग दूत ने तुरही भूकी और सूर्य की एक तिहाई और चांद की एक तिहाई और तारों की एक तिहाई पर आपड़ती आई यहाँ तक की उनका एक तिहाई अंग अधेरा हो गया और दिन की एक तिहाई में उजाला ना रहा और वैसे ही रात में भी और जब मैंने फिर देखा तो आकाश के बीच में एक उकाओ को उड़ते और उचे शब्द से ही कहते सुना की उन तीन स्वर्गदूतों की तुरही के शब्दों के कारण जिनका फूखना भी बाकी है प्रित्वी के रहने वालों पर हाई! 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 अध्याए नौ और जब पाँचवी स्वर्गदूत ने तुरही फूखी तो मैंने स्वर्ग से प्रित्वी पर एक तारा गिरता हुआ देखा और उसे अथाहा कुंड की कुंजी दी गई और उसने अथाहा कुंड को खोला और कुंड में से बड़ी भट्टी का सा धुआ उठा और कुंड के धुए से सूर्य और वायू अंधियाई हो गई और उस धुए में से प्रित्वी पर तिड्डिया निकली और उन्हें प्रित्वी के बिच्चू किसी शक्ति दी गई ना किसी हर्याली को ना किसी बेड को हानी पहुचाओ केवल उन मनुष्यों को जिनके माथे पर परमेश्वर की मुहर नहीं है और उन्हें मार डालने का तो नहीं पर पांच महिने तक लोगों को पीड़ा देने का अधिकार दिया उनकी पीड़ा ऐसी थी जैसे पिच्छी के टंक मारने से मनुष्य को होती है उन दिनों में मनुष्य मृत्यों को ढूंडेंगे और ना पाएंगे और मरने की लालसा करेंगे और मृत्यों उनसे भागेगी और उन टिड़्यों के आगार लडाई के लिए तैयार किये हुए खोड़ों के से थे और उनके सिरों पर मानौ सोनी के मुखुट थे और उनके मुँ मनुष्यों के से थे और उनके बाद स्त्रियों के से और दाथ सीहों के से थे और वे लोहे किसी जिलम पहने थे और उनके पंखों का शब्द ऐसा था जैसा रथों और बहुत से घोड़ों का जो लडाई में दोडते हुँ और उनकी पूँच बिच्छू किसी थी और उनमें डंक थे और उन्हें पांच महिने तक मनुश्यों को दुख पहुचाने की जो सामर्थ थी वो उनकी पूँचों में थी अथाहा कुंड का दूद उन पर राजा था उसका नाम इबरानी में अब्डॉन और यूनानी में अपुल योन है पहली विपत्ती बीथ चुकी देखो अब इसके बाद दो विपत्तियां और होने वाली है और जब छटवे स्वर्ग दूद ने तुरही भूकी तो जो सोने की वेदी परमेश्वर के सामने है उसके सींगों में से मैंने ऐसा शब्द सुना मानो कोई छटवे स्वर्ग दूद से जिसके पास तुरही थी कह रहा है कि उन चार स्वर्ग दूदों को जो बड़ी नदी फुरात के पास बधे हुए हैं खोल दे और वे चारों दूद खोल दिये गए जो उस घड़ी और दिन और महिने और वर्ष के लिए मनश्यों की एक दिहाई के मार डालने को तैयार किये गए थी और फौजों के सवारों की गिनती दीस करोर थी मैंने यमकी गिनती सुनी और मुझे इस दर्शन में खोड़े और उनके ऐसे सवार दिखाई दिये जिनकी जिल में आग और धूमर कांत और गंधक कीसी थी और उन खोड़ों के सिर सिहों के सिरों जैसे थी और उनके मुँ से आग और धूआ और गंधक निकलती थी इन तीनों मैयों अर्थार्थ भाग और धूवें और गंधक से जो उसके मुह से निकलती थी मनुश्यों की एक तिहाई मार डाली गई क्योंकि उन घोडों की सामर्थ उसके मुह और उनकी पूछों में थी इसलिए कि उनकी पूछें सापों की सी थी और उन पूछों के सिर भी थे और इन ही से वे पीड़ा पहुँचाते थे और बाकी मनुश्यों ने जो उन मरियों से न मरे थे अपने हाथों के कामों से मन न फिराया के दुष्टात्माओं की और सोने और चांदी और पीतन और पत्थर और काठ की मूर्तों की पूजा ना करे जो न देख न सुन न चल सकती हैं और जो खोन और टोना और वेभीचार और चोरियां उन्होंने की थी उनसे मन न फिराया अध्याय दस फिर मैंने एक और बली स्वर्ग दूद को बादल ओडे हुए स्वर्ग से उतरते देखा उसके सिर पर मेग धनुष था और उसका मूँ सूरिय कासा और उसके पाउं आग के खंभे के से थे और उसके हाथ में एक छोटी से खुली हुए पुस्तक थी उसने अपना दाहिना पाउं समुद्र पर और पाया पृत्वी पर रख और ऐसे बड़े शब्द से चिलाया जैसा सीह गरचता है और जब वह चिलाया तो गरचन के साथ शब्द सुनाई दिये और जब सातों गरचन के शब्द सुनाई दे चुके तो मैं लिखने पर था और मैंने स्वर्ग से ये शब्द सुना जो बातें गरचन के उन साथ शब्दों से सुनी है उन्हें गुप्तरक और मतलिक और जिस स्वर्ग दूत को मैंने समुत्र और पृत्वी पर खड़े देखा था उसने अपना दाहिना हाथ स्वर्ग की ओर उठाया और जो युगान युग जीवता रहेगा और जिसने स्वयम को और जो कुछ उसमें है और पृत्वी को और जो कुछ उसमें है स्रिजा उसी की शपत खाकर कहा अब तो और देर नहोगी वरन सात्वें स्वर्ग दूत के शब्द देने के दिनों में जब वो तुरही भूंकने पर होगा तो परमेश्वर का गुप्त मनोरत उस समाचार की अनुसार जो उसने अपने दास भविश्वत वक्ताओं को दिया पूरा होगा और जिस शब्द करने वालों को मैंने सुर्ग से बोलते सुना था वे फिर मेरे साथ बाते करने लगा के जहां जो सुर्ग दूत समुत्र और पृत्री पर कड़ा है उसके हाथ में की खुली भी पुस्तत ले ले और मैंने सुर्ग दूत के पास जाकर कहा ये छोटी पुस्तत मुझे दे और उसने मुझसे कहा ले इसे खा जा और ये तेरा पेट कड़वा तो करेगे पर तेरे मुझ में मधूसी मीठी लगी सो मैं वो छोटी पुस्तक उस स्वर्ग दूत के हाथ से लेकर खा गया वो मेरे मूँ में मधूसी मीठी तो नगी पर जब मैं उसे खा गया तो मेरा पेट कणवा होगे तब मुझसे ये कहा गया के तुझे बहुत से लोगों और जातियों और भाशाओं और राजाओं पर फिर भविश्यत्वानी करनी होगी अध्याए ग्यारे और मुझे लग्गी के समान एक सरकंडा दिया गया और किसी ने कहा उठ परमेश्वर के मंदिर और वेदी और उस बजन करने वालों को नाप ले और मंदिर के वहार का अंगर छोड़ दे उसे मतनाद क्योंकि वो अन जातियों को दिलिया गया है और वे पवित्व नगर को 42 महीने तक दोंदेगी और मैं अपने दो गवाहों को ये अथिकार दूँगा कि टा टोड़े हुए 1260 दिन तक भविश्यत्वानी करें ये वे ही जैतूम के दो पेड और दो दीवट हैं जो पृत्वी के प्रभू सामने खड़े रहते हैं और यदि कोई उनको हानी पहुचाना चाहता है तो उनके मुँ से आग निकल कर उनके बैरियों को भस्व करती हैं और यदि कोई उनको हानी पहुचाना चाहेगा तो अवश्य इसी रीती से मार डाला जाएगा इन्हें अधिकार है के आकाश को बंद करें के उनकी भविश्य द्वानी के दिनों में महिना बरसे और उन्हें सब पानी पर अधिकार है के उसे लुहु बनाएं और जब जब चाहें तब तब प्रती पर हर प्रकार की आपत्ती लाएं और जब वे अपनी गवाही दे चुकेंगे, तो वे पशू जो अथा कुंड में से निकलेगा, उनसे लड़कर उन्हें जीतेगा और उन्हें मार डानेगा, और उनकी लोथें उस बड़े नगर की चौक में पड़ी रहेगी, जो आत्मिक रीती से सदोम और मिसर कहलाता है, ज जहां उनका प्रभू भी क्रूस पर चड़ाया गया था, और सब लोगों और कुलों और भाशाओं और जातियों में से लोग उनकी लोथें साड़े तीन दिन तक देखते रहेंगे, और उनकी लोथें कब्र में रखने ना देंगे, और प्रित्वी के रहने वाले उनके मरन से आनन्दित और मगन होंगे, और एक दूसरे के पास भेंट भीजेंगे, क्योंकि इन दोनों भविश्य द्वक्ताओं ने प्रित्वी के रहने वालों को सताया था, और साड़े तीन दिन के बाद परवेश्वर की ओर से जीवन की आत्मा उनमें पैठ गई, और वे अपने पाउं के बल खड़े हो गए, और उनके देखने वालों पर बड़ा भय चा गया, और उन्हें स्वर्ग से एक बड़ा शब्द सुनाई धिया कि, यहां उपर आओ, यह सुन, वे बादल पर सवार होकर अपने बैरियों के देखते देखते स्वर्ग पर चढ़ गए, फिर उ जगर का दस्वा अंश गिर पड़ा, और उस भूई डोल से साथ हजार मनुष्य मर गए, और शेश डर गए, और स्वर्ग के परमेश्वर की महिमा की, दूसरी विपत्ति बीच चुकी, देखो, तीसरी विपत्ति शीख्र आने वाली है, और जब सात्वे दूत ने तुरही भूकी, तो स्वर्ग में इस विशे के बड़े बड़े शब्द होने लगे की, जगत का राज्ज हमारे प्रभू का, और उसके मसीहा का हो गया, और वो युगान युग राज्ज करेगा, और चौविसों प्राचीन, जो परमेश्वर के सामने अपने अपने सिहासन पर बैठे थे, मुहु के बल गिरकर परमेश्वर को दंडवत करते, ये कहने लगे की, ये सर्शुक्ति मान प्रभू परमेश्वर, जो है और जो था, हम तेरा धनेवाद करते हैं, कि तुने अपने बड़ी सामन काम में लाकर राचे किया, और अन्य जाति में क्रोध किया, और तेरा प्रकुप आपड़ा, और वो समय आप हुँचा है, कि मरे हों का न्याई किय और तेरे दास, भविश्दुपताओं, और पौवत लोगों को, और उन छोटे वड़ों को, जो तेरे नाम से डरते हैं, बदला दिया जाए, और प्रत्री के बिगारने वाले को नाश किया जाए, और मेश्वर का जो मंदिर स्वर्व ने, वो खोला गया, और उसके मंदिर में उसकी वाचा का संदूर दिखाए लिए, और बिजलियां, और शर्थ, और गर्जन, और वी डोर हुए, और बड़े ओले पड़े अध्याए बारे फिर स्वर्ग पर एक बड़ा चिन दिखाई दिया, अर्थार्थ, एक स्त्री, जो सूर्य ओडे हुए थी, और चांद उसके पाउं तले था, और उसके सिर पर बारे तारों का मुकुट था, और वो गर्भवती हुई, और चिल्लाती थी, क्योंकि प्रसव की पीड़ा उसे लगी थी, और वो बच्चा जनने की पीड़ा में थी, एक और चिन स्वर्ग पर दिखाई दिया, और देखो, एक बड़ा लाल अजगर था, जिसके साथ सिर और तस सींग थी, और उसके सिरों पर साथ राज मुकुट थे, और उसकी पूँच ने आकाश के तारों की एक ति पर डाल दिया, और वो अजगर उस स्त्री के सामने जो जच्चा थी, खड़ा हुआ के जब वो बच्चा जने, तो उसके बच्चे को निगल जाए, और वो बेटा जनी, जो लोहे का टंड लिये हुए, सब जातियों पर राज्य करने पर था, और उसका बच्चा एका एक प परमेश्वर के पास और उसके सिहासन के पास उठा कर पहुचा दिया, और वो स्त्री उस जंगल को भाग गई, जहां परमेश्वर की ओर से उसके लिए एक जगह तैयार की गई थी, कि वहां वो 1260 दिन तक पाली जाए, फिर स्वर्ग पर लड़ाई, मिकाईल और उसके दूद अजगर से लड़ने को निकले, और अजगर और उसके दूद उससे लड़े, परन्तू प्रबल न हो ले, और स्वर्ग में उनके लिए फिर जगह न रहे, और वो बड़ा अजगर अर्थार्थ वही पुराना सांप जो इबलीस और शैतान कहलाता है, और सारे संसार क भर्माने वाला है, पृत्वी पर गिरा दिया गया, और उसके दूद उसके साथ गिरा दिये दे, फिर मैंने स्वर्ग पर से ये बड़ा शब्द आते हुए सुना कि, अब हमारे परवेश्वर का उत्थार, और सामर्थ, और राज्ज, और उसके वसीह का अधिकार पगट ह हुआ है, क्योंकि हमारे भाईयों पर दोश लगाने वाला, जो रात दिन हमारे परवेश्वर के सामने उन पर दोश लगाया करता था, गिरा दिया गया, और वे मेमने के लोहु के कारण, और अपनी गवाही के बजन के कारण, उस पर जयवंत हुए, और उन्होंने अपने प्राणों को प्रिय ना जाना, यहां तर कि मृत्यों भी सहली, इस कारण, यह स्वर्गों और उन्मे के रहने वालों मगन हो, यह प्रित्वी और समुद्र, तुम पर दाए, क्योंकि शैतान बढ़े क्रोध के साथ तुमारे पास उतर आया है, क्योंकि जानता है कि उसका थ जब अजगर ने देखा कि मैं प्रित्वी पर गिरा दिया गया हूं, तो उस स्त्री को जो बेटा जनी थी सताया, और उस स्त्री को बड़े उकाब के दो पंख दिये गए, कि साप के सामने से उड़कर जंगल में उस जगे पहुँच जाए, जहां वो एक समय और समयों और आधे समय तक पाली जाए, और साप ने उस स्त्री के पीछे अपने मुह से नदी की नई पानी बहाया के उसे इस नदी से बहा दे, परंतु प्रित्वी ने उस स्त्री की सहता की, और अपना मुह खोल कर उस नदी को जो अजगर ने अपने मुह से बहाई थी पी लिया, और अजगर स्त्री पर प्रोधित हुआ और उसकी शेश संतान से जो परमेश्वर की आज्याओं को मानते और यिशु की कवाही देने पर स्तिर है लड़ने को गया और वो समुद्र के बालू पर जा खड़ा हुआ अध्याए तेरे और मैंने एक पशु को समुद्र में से निकलते हुए देखा जिसके दस सीग और साथ सिर्थ हुए और उसके सीगों पर दस राज मुकुट और उसके सिरों पर इंदा के नाम लिखे हुए था और जो पशु मैंने देखा वो चीते की नई था और उसके बां भलू के से और मुँ सीह कासा था और उस अजगर ने अपनी सामर्थ और अपना सिहसन और बड़ा अधिकार उसे दे दिया और मैंने उसके सिरों में से एक पर ऐसा भारी खाव लगा दिखा मानो वो मरने पर है फिर उसका प्रान खा तक खाव अच्छा हो गया और सारी प्रत्वी के लोग उस पशु के पीछे पीछे अचंभा करते हुए चले और उन्होंने अजगर की पूझा की क्योंकि उसने पशु को अपना अधिकार दे दिया था और ये कहकर पशु की पूझा की कि इस पशु के समान कौन है कौन उससे लड़ सकता है और बड़े बोल बोलने और निंदा करने के लिए उसे एक मुह दिया गया और उसे 42 महिने तक काम करने का अधिकार दिया गया और उसने परमेश्वर की निंदा करने के लिए मुह खोला के उसके नाम और उसके तंबू अर्थार्थ स्वर्ग के रहने वालों की निंदा करे और उसे ये अधिकार दिया गया के पवित्र लोगों से लड़े और उन पर जये पाए और उसे हर एक कुल और लोग और भाशा और जाती पर अधिकार दिया गया और पृत्वी के वे सब रहने वाले जिनके नाम उस मेमने की जीवन की पुस्तक में लिखे नहीं गए जो जगत की उत्पत्ती के समय से खात हुआ है उस पशु की पूजा करेंगे जिसके कान हूँ वो सुने जिसको कैद में पढ़ना है वो कैद में पढ़ेगा जो तलवार से मारेगा अवश्य है कि वो तलवार से मारा जाएगा पवित्र लोगों का धीरज और विश्वास इसी में है फिर मैंने एक और पशु को पृत्वी में से निकलते हुए देखा उसके मेमने के से दो सींग थे और वो अजगर की नई बोलता था और ये उस पहले पशु का सारा अधिकार उसके सामने काम में लाता था और पृत्वी और उसके रहने वालों से उस पहले पशु की जिसका प्राण घातक घाव अच्छा हो गया था पूजा करता था और वो बड़े बड़े चिन दिखाता था यहां तक की मनुष्यों के सामने स्वर्ग से पृत्वी पर आग बरसा देता था और उन जिनों के कारण जिनहें उस पशु के सामने दिखाने का अधिकार उसे दिया गया था वो पृत्वी के रहने वालों को इस प्रकार भर्माता था कि पृत्वी के रहने वालों से कहता था कि जिस पशू के तलवार लगी थी वह जी गया है उसकी मूरत बनाओ और उसे उस पशू की मूरत में प्राण डालने का अधिकार दिया गया कि पशू की मूरत बोलने लगे और जितने लोग उस पशू की मूरत की पूजा ना करें उन्हें मरवा डाले और उसने छोटे, बड़े, धनी, कंगाल, स्वतंत्र, दास सबके दहिने हाथ या उनके माथे पर एक-एक छाप करा दी कि उसको छोड़ जिस पर छाप अर्थार्थ उस पशू का नाम या उसके नाम का अंक हो और कोई लेन देन ना कर सके जान इसी में हैं जिसे बुद्धी हो वह इस पशू का अंक जोड़ ले क्योंकि वह मनुष्य का अंक है और उसका अंक 666 है अध्याय चौदा फिर मैंने द्रिष्टी की और देखो वो मेमना सियोन पहाड पर खड़ा है और उसके साथ 144,000 हैं जिनके माथे पर उसका और उसके पिता का नाम लिखा हुआ है और स्वर्ग से मुझे एक ऐसा शब्द सुनेगे जो जल की बहुत धाराओं और बड़े गर्जन कासा शब्द था जो शब्द मैंने सुना वो ऐसा था मानो वीड़ा बजाने वाले वीड़ा बजाते हों और वे सिहासन के सामने और चारों प्राणियों और प्राचीनों के सामने मानो एक नया गीत गा रहे थे और उन एक लाख चोवालिस हजार जुनों को छोड़ जो पृत्वी पर से मोल लिए गए थे कोई वो गीत ना सीख सकता था ये वे हैं जो स्त्रियों के साथ अशुद्ध नहीं हुए पर कुआरे हैं ये वे ही हैं कि जहां कहीं मेमना जाता है वे उसके पीछे हो लेते हैं ये तो परमेश्वर के निमित पहले फल होने के लिए मनुष्यों में से मोल लिये गए हैं उनके मुँ से कभी जूट ना निकला था वे निर्दोश हैं फिर मैंने एक और स्वर्ग दूद को आकाश के बीच में उरते हुए देखा जिसके पास पृत्वी पर के रहने वालों की हर एक जाती और कुल और भाशा और लोगों को सुनाने के लिए सनातन सू समाचार था उसने बड़े शब्द से कहा परमेश्वर से डरो और उसकी महिमा करो क्यूंकि उसके न्याय करने का समय आ पहुचा है और उसका भजन करो जिसने स्वर्ग और प्रित्वी और समुद्र और जल के सोते बनाए फिर इनके बाद एक और स्वर्ग दूत बड़े शब्द से ये कहता हुआ आया कि फिर इनके बाद एक और स्वर्ग दूत बड़े शब्द से ये कहता हुआ आया कि जो कोई उस पसू और उसकी मुरत का पुजा करे और अपने माथे या अपने हाथ पर उसकी छाप ले तो वहां परमिश्वर के प्रपोग की नीरी मंदिरा जो उसके फ्रोथ के कटोरे में डाली गई है पिएगा और पवित्र स्वर्ग दुतों के सामने और मेमने के सामने आख और गंधर की पिला में पड़ेगा और उनकी पिला का धुआ युगन यू उसता रहेगा और जो उस पसु और उसकी मुरद की पुजा करते हैं और जो उसके नाम की छाप लेते हैं उनको रात दिन चैना मिलेगा पवित्र लोगों का धीरच इसी में है जो परमेश्वर की आज्याओं को मानते और येशु पर विश्वास रखते हैं और मैंने सुर्ख से ये शब्द सुला कि लिख जो मुर्दे प्रभू में मरते हैं वे अब से धन्य हैं आत्मा कहता है हाँ क्योंकि वे अपने परिश्रमों से विश्राम पाएंगे और उनके कार उनके साथ हो लेते हैं और मैंने द्रिश्टी की और देखो एक उजला बादल है और उस बादल पर मनश्य के पुत्र सरीखा कोई बैठा है जिसके सिर पर सोने का मुकुट और हाथ में चोखा हंसुआ है फिर एक और स्वर्ग दूत ने मंदिर में से निकल कर उस से जो बादल पर बैठा था बड़े शब्द से पुकार कर कहा कि अपना हंसुआ लगा कर लवनी कर क्योंकि लवने का समय आ पहुचा है इसलिए कि प्रिथ्वी की खेती पक चुकी है सो जो बादल पर बैठा था उसने प्रिथ्वी पर अपना हंसुआ लगाया और प्रिथ्वी की लवनी की गए फिर एक और स्वर्ग दूत उस मंदिर में से निकला जो स्वर्ग में है और उसके पास भी चोखा हंसुआ था फिर एक और स्वर्ग दूत जिसे आग पर अधिकार था वेदी में से निकला और जिसके पास चोखा हंसुआ था उससे उंचे शब्द से कहा अपना चोखा हंसुआ लगा कर प्रिथ्वी की दाखलता के गुच्छे काट ले क्योंकि उसकी दाख पक चुकी है और उस स्वर्गदूत ने प्रित्वी पर अपना हंस्वा डाला और प्रित्वी की दाखलता का फल काट कर अपने परमेश्वर के प्रकोप के बड़े रस के कुंड में डाल दिया और नगर के बाहर उस रस के कुंड में दाख रांदे गए और रस के कुंड में से इतना लहू निकला की खोडों के लगामों तक पहुँचा और सौ कोस तक बह गया अध्याय पंद्रा फिर मैंने स्वर्ग में एक और बड़ा और अद्भुत चिन देखा अर्थात साथ स्वर्ग दूत जिनके पास सातों पिछली विपत्तियां थी क्योंकि उनके हो जाने पर परमेश्वर के प्रकोप का अंत है और मैंने आग से मिले हुए काँच कासा एक समुद्र देखा और जो उस पशुपर और उसकी मूरत पर और उसके नाम के अंक पर जयवंत हुए थे उन्हें उस काज के समुद्र के निकट परमेश्वर की विणाओं को लिये हुए खड़े देखा और वे परमेश्वर के दास मुसा का गीट और मेम्ने का गीट गागा कर कहते थे कि हे सर्विशक्ति मान प्रभू परमेश्वर तेरे कारे बड़े और अग्वत है हे युग-युग के राजा तेरी चाल ठीक और सच्ची है हे प्रभू को तुछ से न डरेगा और तेरे नाग की महिवण न करेगा क्योंकि ये वर तू ही पवित्र है और सारी चातियां आकर तेरे सामने तन्वत करेंगी क्योंकि तेरे न्याई के काम प्रगट हो गए है और उसके बाद मैंने देखा कि स्वर्ग में साक्षी के तंबू का मंदिर खोला गया और वो सातों स्वर्ग दूत जिनके पास सातों विपतियां थी शुद्ध और चमकती हुई मनी पहने हुए छाती पर सुनहले पटके बाधे हुए मंदिर से निकले और उन चारों प्राणियों में से एक ने उन सात स्वर्ग दूतों को परमेश्वर के जो युगान उ युग जीवता है प्रकोप से भरे हुए सात सोने के कटोरे दिये और परमेश्वर की महिवा और उसकी सामर्थ के कारण मंदिर धूएं से भर गये और जब तक उन सातों स्वर्ग दूतों की सातों विपत्यां समाप्त ना हुई तब तक कोई मंदिर में ना जा सका अध्याय सोला फिर मैंने मंदिर में किसी को उचे शब्द से उन सातों स्वर्ग दूतों से ये कहते सुना के जाओ परमेश्वर के प्रकोप के सातों कटोरों को प्रित्वी पर उंडेल दो सो पहले ने जाकर अपना कटोरा प्रित्वी पर उंडेल दिया और उन मनुष्यों के जिन पर पशु की जाब थी और जो उस मूरत की पुजा करते थे एक प्रकार का वुरा और दुखदाई फोड़ा निकला दूसरे ने अपना कटोरा समुद्र पर उंडेल दिया और वो मरे हुए कासा लोहू बन गया और समुद्र में का हर एक जीवधारी मर गया और तीसरे ने अपना कटोरा नतियों और पानी के स्रोतों पर उंडेल दिय और वे लोहू बन गए और मैंने पानी के स्वर्ग दूद को ये कहते सुना के हे पवित्र जो है जो था तू न्याई है और तूने ये न्याई किया क्योंकि उन्होंने पवित्र लोगों और भविश्चे द्रक्ताओं का लोहू बहाया था और तूने उन्हें लोहूप बिलाया, क्योंकि वे इसी योग्य है फिर मैंने वेदी से ये शब्द सुना के हाँ, हे सर्वशक्ति मान प्रभु परमेश्वर, तेरे निर्णे ठीक और सच्चे हैं चौथे ने अपना कटोरा सूर्यपनुडेल दिया और उसे मनुष्यों को आग से जुलसा देने का अधिकार दिया गया और मनुष्य बड़ी तपन से जुलस गए और परमेश्वर के नाम की जिसे इन विपत्तियों पर अधिकार है निंदा की और उसकी महिमा करने के लिए मन ना प्याया पांचवे ने अपना कटूरा उस पश्यू के सिंगासन पर उडेल दिया और उसके राज्ये पर अंधिरा चा गया और लोग पीडा के मारे अपनी अपनी जीब चबाने लगे और अपनी पीडाओं और पोड़ों के कारण स्वर्ग के परमेश्वर की निंदा दे और अपने अपने कामों से मन ना प्याया चटवे ने अपना कटूरा बड़ी नदी फुराद पर उडेल और उसका पानी सूख गया कि पूर्व दिशा के राजाओं के लिए मार्ग तयार हो जाए और मैंने उस अजगर के मूँ से और उस पशू के मूँ से और उस जूठे भविश्य दुप्ता के मूँ से तीन अशुध आत्माओं को मेड़कों के रूप से निकलते देखा ये चिन दिखाने वाली दुष्टात्मा है जो सारे संसार के राजाओं के पास निकल कर इसलिए जाती हैं कि उन्हें सर्वुशक्ती मान परमेश्वर के उस बड़े दिन की लड़ाई के लिए कठा करें देख मैं चोर की नाई आता हूँ धन्य वो है जो जागता रहता है और अपने वस्त्र की चौकसी करता है कि नंगा न फिरे और लोग उसका नंगापन न देखें और उन्होंने उनको उस जगा इकठा किया जो इबरानी में हर मगीदोन कहलाता है सात्वे ने अपना कटोरा हवा पर उंडेल दिया और मंदिर के सिहासन से ये बड़ा शब्द हुआ कि हो चुका फिर बिजलिया और शब्द और करजन हुए और एक ऐसा बड़ा भुई डोल हुआ कि जबसे मनश्य की उत्पत्ति प्रिथी पर हुई तब से ऐसा बड़ा भुई डोल कभी न हुआ था और उस बड़े नगर के तीन दुकड़े हो गए और जाती जाती के नगर गिर पड़े और बड़े बाबुल का स्मरण परमेश्वर के यहां हुआ कि वो अपने क्रोध की जल जला हट की मधिरा उसे पिलाए और हर एक टापू अपनी जगे से टल गए और पहाड़ों का पता ना जाए और आकाश से मनुष्यों पर मन मन भर के बड़े ओले गिरे और इसलिए ये विपत्ती बहुत ही भारी थी लोगों ने ओलों की विपत्ती के कारण परमेश्वर की निन्दा की अध्याए सत्रा जिन साथ स्वर्ग दूतों के पास वे साथ कटोरे थे उन मेंसे एक ने आकर मुझसे ये कहा कि इधर आ मैं तुझे उस बड़ी विश्या का दंड दिखाऊं जो बहुत से पानियों पर बैठी है जिसके साथ प्रित्वी के राजाओं ने वे अभी चार किया और प्रित्व से मतवाले हो गए थे तब वो मुझे आत्मा के जंगल को ले गया और मैंने किर्मिजी रंग के पशू पर जो निंदा के नामों से छिपा हुआ था और जिसके साथ सिर और दस सींग थे एक स्त्री को बैठे हुए देखा ये स्त्री बैंजनी और किर्मिजी कपड़े पहने थी और सोने और बहुमोल मनियों और मोतियों से सजी हुई थी और उसके हाथ में एक सोने का कटोरा था जो ग्रणित वस्तूओं से और उसके व्यभीचार की अशुद्ध वस्तूओं से भरा हुआ था और उसके माथे पर ये नाम लिखा था बेद बड़ा बाबुल प्रत्वी की वैश्याओं और ग्रडित वस्तों की माता और मैंने उस स्त्री को पवित्र लोगों के लोहू और येश्यू के गवाहूं के लोहू पीने से मतवाली देखा और उसे देखकर मैं चकित हो गया उस स्वर्ग दोत ने मुझसे कहा तू क्यों चकित हुआ? मैं इस स्त्री और पशु का जिस पर वो सवार है और जिसके साथ सिर और दस सींग है तुझे भेद बताता हूँ जो पशु तूने देखा है ये पहले तो था पर अब नहीं है और अधा कुंड से निकल कर विनाश में पड़ेगा और प्रित्वी के रहने वाले जिनके नाम जगत की उत्पत्ती के समय से जीवन की पुस्तक में लिखे नहीं गए इस पशु की ये दशा देखकर की पहले था और अब नहीं और फिर आ जाएगा अचंभा करेंगे उस बुद्धी के लिए जिसमें ग्यान है यही अफसर है वे साथों सिर पहाड हैं जिन पर वो इस तरी बैठी है और वे साथ राजा भी हैं पांच तो हो चुके हैं और एक अभी है और एक अब तक आया नहीं और जब आएगा तो कुछ समय तक उसका रहना भी आवश्य है और जो पशु पहले था और अब नहीं वो आप आठवा है और उन सातों में से उत्पन हुआ और विनाश में पड़ेगा और जो दस सींग तुने देखे वे दस राजा हैं जिन्होंने अब तक राज़े नहीं पाया पर उस पशु के साथ घड़ी भर के लिए राजाओं का असा अधिकार पाएंगे ये सब एकमन होंगे और वे अपनी अपनी सामत और अधिकार उस पशु को दे देंगे ये मेमने से लड़ेंगे और मेमना उन पर जैपाएगा क्योंकि वो प्रभू का प्रभू और राजाओं का राजा है और जो बुलाए हुए और चुने हुए और विश्वासी उसके साथ है वे भी जैपाएंगे फिर उसने मुझ से कहा के जो पानी तुने देखे जिन पर विश्या बैठी है वे लोग और बिलो और जातिया और भाशाएं है और जो दस सींग तूने देखे, वे और पशु स्वेश्या से बैर रखेंगे, और उसे लाचार और नंगी करतेंगे, और उसका मांस खाजाएंगे, और उसे आग पू जला देंगे, क्योंकि परमेश्वर उनके मन में ये डालेगा, कि वे उसकी मन साब पूरी करें, और जब बड़ा नगर है जो प्रत्वी के राजाओं पर राज्य करता है। प्रत्वी के व्यवपारी उसके सुख विलास की बहुतायत के कारण धनवान हुए है। फिर मैंने इस स्वर्ग से किसी और का शक्त सुना के। ये मेरे लोगो उसमें से निकल आओ कि तुम उसके पापों में भागी ना हो। और उसकी विपत्तियों में से कोई तुम पर आना पड़े। क्योंकि उसके पाप स्वर्ग तक पहुँच गए हैं। और उसके अधर्म परमेश्वर को स्मर्ण आये हैं। जैसा उसने तुम्हें दिया है वैसा ही उसको भर दो। और उसके कामों के अनुसार उसे दो गुणा भर दो। जिस कटोरे में उसने भर दिया था उसी में उसके लिए दो गुणा भर दो। जितनी उसने अपनी बढ़ाई की और सुक विलास किया उतनी उसको भीडा और शोक दो। क्योंकि वो अपने मनमी कहती है। मैं रानी हो बैटी हो, विद्वा नहीं और शोक में कभी ना पड़ूंगी। इस कारण एक ही दिन में उस पर विपत्तियां आ पड़ेंगी। अर्थात, मृत्यू और शोक और अकाल और वो आग में भस्म कर दी जाएंगी। क्योंकि उसका न्याई प्रभू परमेश्वर शक्तिमान है। और पृत्वे के राजा, जिन्होंने उसके साथ वहविचार और सुक विलास किया। जब उसके जलने का धुआ देखेंगे, तो उसके लिए रोएंगे और छाती पीटेंगे। और उसकी पीड़ा के डर के मारे दूर खड़े होकर कहेंगे। ए बड़े नगर भाबुल, ए तुर नगर, हाए, हाए, गड़ी ही पर में तुझे तंड मिल गया है। और पृत्वी के विवपारी उसके लिए रोएंगे और कलपेंगे। क्योंकि अब कोई उनका बाल बोल न लेगा। पर्थाच, सोना, चांदी, रत्द, मोती और मलमल, और बैंजनी और रेश्मी, और किर्विजी कपड़े, और हर प्रकार का सुगंदित काथ, और हाती दान की हर प्रकार की बस्तुएं और बहुबोल काथ, और पीतल, पुर्लोहे और संगमर्मर के सब भादि के पात्तुए और दारची, मसाले, धूब, इत्र लोबान, मदिरा, तेल, नैदा, गेहूं, गाए, बैल, फेर, बक्रियां, ठोडे, रच, और दास, और मनुश्यों के प्राण अब तेरे मन भावने बल तेरे पास से जाते रहे, और सौदिष्ट और भड़कीली वस्तुएं तुछ से दूर हुई है, और वे भिर्कदा पीना मिलेगी इन वस्तुएं के व्योबारी जो उसके द्वारा धन्वान हो गए थे, उसकी पीड़ा के डर के मारे दूर खड़े हुँगे, और रोते और कलपते हुए कहेंगे हाए, हाए, ये बड़ा नगर जो मलमल और पेजनी और किर्विजी कपड़े पहने था, और सोने और नत्लों आर्भोतियों से सजा था गड़ी ही भर में उसका ऐसा भारी धन्वान हो गया और हर एक माझी और जलियात्री और मल्ला और जितने समुद्र से कमाते हैं, सब दूर खड़े हुए और उसके जलने का धुआ देखते हुए बुकार कर कहेंगे कौन सा नगर इस बड़े नगर के समान है और अपने अपनी सिरों पर धूल डाले और रोते हुए और कलपते हुए चिला चिला कर कहेंगे कि आए, आए, ये बड़ा नगर जिसकी संपस्ति के द्वारा समुद्र के सब जहाद वाले धनी हो गए थे जड़ी ही भर में उचर गया हे इस्वर और हे पवित्र जोगों और प्रेवित्रों और धविक्षत वक्ता हो उस पर आनन करो क्योंकि परविश्व ने न्याय करके उससे तुम्हारा पल्टा जिया है फिर एक वलवंत स्वर्गदूत ने बड़ी चक्की के पाट के समान एक पत्थर उठाए और ये कहकर समुद्र में फेंक दिया कि बड़ा नगर बाबुल ऐसे ही बड़े बल से गिराय जाएगा और फिर कभी उसका पता न मिलेगा और विवना बजाने बालों और पज़्दियों और बंसी बजाने बालों और तुरही भूखने बालों का शब्द फिर कभी तुझ में सुनाई न देगा और किसी उत्यम का कोई कारीगर भी फिर कभी तुझ में न मिलेगा और चक्की के चलने का शब्द फिर कभी तुझ में सुनाई न देगा और दिया का उजाला फिर कभी तुझ में न चमकेगा और दूते और दिर्फिन का शब्ध फिर कभी तुझ में सुनाई न देगा क्योंकि तेरे वैबारी पृत्वी के प्रधान थे और तेरे टोने से सब जादियां भरमाई गई थी और भवश्य दुरक्ताओं और पुवित्र लोगों और प्रिट्वे पर सब खाद किये रोगों का लगों उसी में पाया गया अध्याए उन्नीस इसके बार मैंने स्वर्ग में मानो बड़ी भीड को उजे शब्द से ये कहते सुना के हलिलुया उद्धार और महिमा और सावत हमारे पर में सभी की है क्योंकि उसके निर्णे सच्छे और ठीक है इसे लिए उसने उस बड़ी वहष्या का जो अपने व्यभी चार से प्रक्षी को भ्रष्ट करती थी मियाई किया और उसने अपने दाफों के लोगों का पैटा लिया है फिर दूसरी बार उन्होंने हलेलुया और उसके जलने का धुआ युगानू युग उठता रहेगा और चौवीसों प्राचियों और चारों प्राणियों ने गिरकर परमेश्वर को दंडवत किया जो सिहासन पर बैठा था और कहा आमीन अलिलुया और सिहासन में से एक शब्द निकला के है हमारे परमेश्वर से सब डरने वाले दासों क्या छोटे क्या बड़े तुम सब उसकी स्तुति करो फिर मैंने बड़ी भीर का सा और बहाँ जलका सा शब्द और करजनों का सा बड़ा शब्द सुना हलिलुया इसलिए कि प्रभू हमारा परमेश्वर सर्वशक्तिमान राज्य करता है आओ अब आदन्दिक और मगद हो और उसकी स्कुर्दी करें क्योंकि मेंने का बिहाँ भोजा और उसकी पत्री ने अपने आपको तयार कर लिया है और उसको शुद और चमकदार महीन मलमल पहनने का अधिकार दिया गया क्योंकि उस महीन मलमल का अर्थ पवित्र लोगों के धर्म के काम है और उसने मुझसे कहा या लिक की धन्यवे है जो मेंने के बिया के भोज में भुला गए है फिर उसने मुझसे कहा ये वचन परमेश्वर के सत्य वचन है और मैं उसको दंडवत करने के लिए उसके पाउँ पर गिरा उसने मुझसे कहा देख ऐसा मत कर मैं तेरा और तेरे भाईयों का संगीद आस हूँ जो एश्व की गवाई देने पर स्ती रहे हैं परमेश्वर ही को दंडवत कर क्योंकि एश्व की गवाई भईशदवानी की आत्मा है फिर मैंने स्वर्ग को खुला हुआ देखा और देखता हूँ कि एक श्वेत घोड़ा है और उस पर एक सवार है जो विश्वास योग्य और सत्य कहलाता है और वो धर्म के साथ न्याय और लड़ाई करता है उसकी आखें आग की जौला है और उसके सिर पर बहुत से राजमुकुत है और उसका एक नाम लिखा है जिसे उसको छोड़ और कोई नहीं जानता और वो लुहु से छड़का हुआ वस्तर पहने है और उसका नाम परमेश्वर का वचन है और स्वर्ग की सेना श्वेत घोड़े पर सवार और श्वेत और शुद्ध मलमल पहने हुए उसके पीछी पीछे है और जाती जाती को मारने के लिए उसके मुँ से एक चोखी तलवार निकलती है और वो लोहे का राज दंड लिये हुए उन पर राज्य करेगा और वो सर्व शक्ति मान परमेश्वर के भयानक प्रभोव की चल जलाहट की मदीरा के कुंड में डाक रौण देगा और उसके वस्तर और जांग पर ये नाम लिखा है फिर मैंने एक स्वर्ग दूत को सूर्य पर खड़े हुए देखा और उसने बड़े शब्द से पुकार कर आकाश के बीच में से उड़ने वाले सब पक्षियों से कहा आओ परमेश्वर की बड़ी भ्यारी के लिए इकठे हो जाओ जिस से तुम राजाओं का मास और सरदारों का मास और शक्ती मान पुरुषों का मास और घोडों का और उनके सवारों का मास और क्या स्वतंत्र क्या दास क्या छोटे क्या बड़े सब लोगों का मास खाओ फिर मैंने उस पशू और पृत्वी के राजाओं और उनकी सेनाओं को उस घोडे के सवार और उसकी सेना से लड़ने के लिए इकठे देगा और वो पशू और उसके साथ वो जूटा भविश्य द्वक्ता पकड़ा गया जिसने उसके सामने ऐसे चिन्न दिखाये थे जिनके द्वारा उसने उनको भरमाया जिनोंने उस पशू की च्छाप ली थी और जो उसकी मूरब की पूजा कर दे थे ये दोनों जीते जी उस आग की जील में जो गंधक से जलती है डाले गए और शेश लोग उस खोड़े के सवार की तलवार से जो उसके मुह से निकलती थी मार डाले गए और सब पक्षी उनके मास से त्रिप्त हो गए अध्याए 20 फिर मैंने एक स्वर्ग दूद को स्वर्ग से उतरते देखा जिसके हाथ में अथाहा कुंड की कुंजी और एक बड़ी जंजीर थी और उसने उस अजगर अर्थात पुराने साब को जो इबलीस और शैतान है पकड़ कर हजार वर्ष के लिए बाध दिया और उसे अथाहा कुंड में डाल कर बंध कर दिया और उस पर महर कर दी के वो हजार वर्ष के पूरे होने तक जाती जाती के लोगों को फिर ना भरमाए इसके बाद अवश्य है के थोड़ी दे के लिए फिर खोला जाए फिर मैंने सिहासन देखे और उन पर लोग बैठ है और उनको न्याय करने का अधिकार दिया गया और उनकी आत्माओं को भी देखा जिनके सिर यिशू की गवाही देने और परमेश्वर के वचन के कारण काटे गए थे और जिन्होंने ना उस पशू की और ना उसकी मूरत की पूजा की थी और ना उसकी च्छाप अपने माथे और हाथों पर ली थी वे जीवी थोकर मसीही के साथ हजार वर्ष तक राज्य करते रहे और जब तक ये हजार वर्ष उने ना हुए तब तक शीश मरे हुए न जी उठे ये तो पहला मृत को थान है धन्य और पवित्र वो है जो इस पहले पुनुरुद्धान का भागी है ऐसों पर दूसरी मृत्यू का कुछ भी अधिकार नहीं पर वे परमेश्वर और मसीह के याजक होंगे और उसके साथ हजार वर्ष तक राज्य करेंगे और जब हजार वर्ष पूरे हो चुकेंगे तो शैतान कैज से छोड़ दिया जाएगा और उन जातियों को जो पृत्वी के चारो ओर होगी अर्थात या जूज और माजूज को जिनकी किंती समुद्र की बालू के बराबर होगी भरमा कर लड़ाई के लिए इकटे करने को निकलेगा और वे सारी पृत्वी पर पहल जाएगी और पवित्र लोगों की चावनी और प्रियत नगर को खेर लेगी और आग स्वर्ग से उतर कर उन्हें भरसु करेगी और उनका भरमादे वाला शैतान आग और कंधक की उस झील में जिसमें वो बशू और जूठा भविश्य द्वक्ता भी होगा डाल दिया जाएगा और वे राद दिन युगान युग पीडा में पड़कते रहे फिर मैंने एक बड़ा श्वीच सिहासन और उसको जो उस पर बैठा हुआ है देखा जिसके सामने से प्रित्वी और आकाश भाब गए और उनके लिए जगा ना में फिर मैंने छोटे बड़े सब मरे हुओं को सिहासन के सामने खड़े हुए देखा और पुस्तके खोली गई और फिर एक और पुस्तक खोली गई अर्थार्थ जीवन की पुस्तक जैसे उन पुस्तकों में लिखा हुआ था उनके कामों के अनुसार मरे हों का न्याय किया गया और समुद्र ने उन मरे हों को जो उसमें थे दे दिया और मृत्यू और अधो लोक ने उन मरे हों को जो उनमें थे दे दिया उनमें से हर एक के कामों के अनुसार उनका ज्याय किया गया और मृत्यू और अधो लोग भी आग की जील में डाले गए ये आग की जील तो दूसरी मृत्यू है और जिस किसी का नाम जीवन की पुस्तत में लिखा हुआ ना मिला वो आग की जील में डाला गया अध्याए 21 फिर मैंने नए आकाश और नई प्रत्वी को देखा क्योंकि पहला आकाश और पहली प्रत्वी जाती रही थी और समुद्र भी न रहा फिर मैंने पवित्र नगर नए यरुशलेम को स्वर्ग पर से परमेश्वर के पास से उतरते देख और वो उस दुल्हं के समान थी जो अपने पती के लिए सिंगार किये हुए फिर मैंने सिहासन में से किसी को ऊचे शब्द से ये कहते हुए सुना के देख, परमेश्वर का डेरा मनुश्यों के बीच में है, वो उनके साथ डेरा करेगा, और वे उसके लोग होंगे, और परमेश्वर आप उनके साथ रहेगा, और उनका परमेश्वर होगा, वो उनकी आँखों से सब आशू पोंच डालेगा, और इसके बाद मृत्तू ना रहेगी और ना शोग ना विलाब ना पीड़ा रहेगी पहली बातें जाती रहे और जो सिहासन पर बैठा था उसने कहा के देख मैं सब कुछ नया कर देता फिर उसने कहा के लिख ले क्योंकि ये वचन विश्वास के योगे और सत्य है फिर उसने मुझसे कहा ये बातें पूरी हो गई है मैं अल्पा और ओमेगा आदी और अल्थ हो मैं प्यासे को जीवन के जल के सोती में से सेदमेत बिलाओंगा जू जैपाए वही इन वस्तूओं का वारिस होगा और मैं उसका परमेश्वर होगा और वो मेरा पुत्र होगा पर डर्बूकों और अविश्वासियों और घिनोनों और हत्यारों और वेवचारियों और टोनों और मूर्ती पूजकों और सब जूटों का भाग उस छील में मिलेगा जो आग और गंधक से जलती रहती है ये दूसरी मृत्यु है फिर जिन साथ स्वर्गदूतों के पास पिछली विपत्तियों से भरे हुए साथ कटोरे थे उनमें से एक मेरे पास आया और मेरे साथ बात करके कहा इधरा मैं तुझे दुलहन अर्थात मेमने की पत्नी दिखाऊंगा और वो मुझे आत्मा में एक बड़े और उचे पहाड पर ले गया और पवित्र नगर यरुशलेम को स्वर्गपर से परमेश्वर के पास से उतरते दिखाऊंगा परमेश्वर की महिमा उसमें थी और उसकी जोती बहुमोर पत्थर अर्थार्थ बिलोर के समान यशप की नई स्वच्छी थी और उसकी शहर पना बड़ी उची थी और उसके बारा भाटक और भाटकों पर बारा स्वर्गदूद थे और उनपर इस्राइलियों के बारा गोत्रों के नाम रिखे थे वे बूर की ओर तीन भाटक उत्तर की ओर तीन भाटक तक्षिन की ओर तीन भाटक और पश्चिन की ओर तीन भाटक थी और नगर की शहर पना की बारे नेवी थे और उन पर मेमने के बारे प्रेरीतों के बारे नाम लिखे थे और जो मेरे साथ बाते कर रहा था उसके पास नगर और उसके भाटकों और उसकी शहर पना को नापने के लिए एक सोने का गज था और वो नगर चौकोर बसा हुआ था और उसकी लंबाई चोडाई के बराबर थी और उसने उस गज से नगर को नापा जो साड़े साथ साओ कोश का निकला उसकी लंबाई और चोडाई और उचाई बराबर थी और उसने उसकी शहर पना को मनुष्य के अर्थार्थ स्वर्ग दूद के नाप से नापा तो 144 हाथ निकली और उसकी शहर पना की जुडाई यशब की थी और नगर ऐसे चोखे सोने का था जो स्वच काँच के समान हो और उस नगर की नेवे हर प्रकार के बहुमोल पत्रों से समारी होई थी पहली नेव यशब की थी दूसरी नील मनी की, तीसरी लालडी की, चौथी मरकत की, पाँचवी गोमेदक की छटवी मानिके की, साथवी पीत मनी की, आठवी पेरोज की, नवी पुखराज की दस्वी लहसरी ये की, ग्यारवी धुम्र कांत की, बारवी यागूत की, बारहों भाटक बारह मोधियों के थी एक एक भाटक, एक एक मोधि का बना था और नगर की सणक सच काँच की समान जोखी सोने की थी, मैंने उस में कोई मंदिर न देखा, क्योंकि सर्व शक्ति मान, प्रभु परमेश्वर और मेमना उसका मंदिर है और उस नगर में सूर्य और चान्ध के उजाने का प्रवुजद नहीं, क्योंकि परमेश्वर के तेज से उस में उजाना हो रहा है और मेमना उसका देपक है, और जाती-जाती के लोग उसकी जोती में चलें फिरेंगे और प्रिथ्वी के राजा अपने अपने तेज का सामान उसमें लाएंगे और उसके फाटक दिन को कभी बंद ना होंगे रात वहां ना होगी और लोग जाते जाती के तेज और विभब का सामान उसमें लाएंगे और उसमें कोई अपवित्र वस्तू या घणित काम करने वाला या जूट खा गड़ने वाला किसी रीती से प्रवेश ना करेगा पर केवल वे लोग जिनके नाम मेमने के जीवन की पुस्तक में लिखे है अध्याय बाइस फिर उसने मुझे बिल्लौर किसी जलकती हुई जीवन के जलकी एक नदी दिखा जो परमेश्वर और मेमने के सिहासन से निकल कर उस नगर की सडक के बीचों बीच बहती थी और नदी के इस पार और उस पार जीवन का पेड़ था उसमें बारह प्रकार के प्धन लटे और वो हर महिने फलता था और उस पेड़ के पत्तों से जाती जाती के लोग जंगे होते थे और फिर स्राप न होगा और परमेश्वर और मेमने का सिहासन उस नगर में होगा और उसके दास उसकी सेवा करेंगे और उसका मुह देखेंगे और उसका नाम उनके माथों पर लिखा हुआ होगा और फिर रात ना होगी और उन्हें दीपक और सूर्य के उजियाले का प्रियोजन ना होगा क्योंकि प्रभू परमेश्वर उन्हें उजियाला देगा और वे युगाणु युग राज्य करेंगे फिर उसने मुझसे कहा ये बातें विश्वास के योके और सत्ते हैं और प्रभू ने जो भविश्य द्वक्तवाओं की आत्माओं का परमेश्वर है अपने स्वर्गदूत को इसलिए भीजा कि अपने दासों को वे बातें जिनका शीग्र पूरा होना अवश्य है दिखाए देख मैं शिग्र आने वाला हूँ धन्य है वो जो इस पुस्तक की भविश्य द्वानी की बातें मानता है मैं वही युहन्ना हूँ जो ये बातें सुनता और देखता था और जब मैंने सुना और देखा तो जो सुर्गदूत मुझे ये बातें दिखाता था मैं उसके पाओं पर डंडवत करने के लिए गिर बड़ा और उसने मुझसे कहा जो अन्याए करता है वो अन्याए ही करता रहे और जो मलिन है वो मलिन बना रहे और जो धर्मी है वो धर्मी बना रहे और जो पवित्र है वो पवित्र बना रहे देख मैं शिग्र आने वाला हूँ और हर एक के काम के अनुसार बदला देने के लिए प्रतिफल मेरे पास है मैं अलफा और ओमीगा पहिला और पिछला आदी और अंत हूँ धन्य वे हैं जो अपने वस्त्र धो लेते हैं आने का दिभार मिलेगा और वे ठाटकों से बोकर नगर में प्रवेश करेंगे पर कुत्ते और टोने और वे विचारी और त्यारे और मुर्दी पूजब और हर एक जूत का चाहने वाला और गड़ने वाला बाहर रहेगा मुझे यूशू ने अपने स्वर्ग दूद को इसलिए भेजा कि तुम्हारे आगे कलिसियाओं के विशय में इन बातों की गवाही दे मैं दाउद का मूल और वंज और भोर का चमतबा पहरा हूँ और आत्मा और दुलिन दोनों कहती हैं और सुनने वाला भी कहे के और जो फ्यासा वो आये और जो कोई चाहे वो जीवन का जल सेंत मेंद ले मैं हर एक को जो इस पुस्तक की भुष्य द्वानी की बातें सुनता है कवाही देता हूँ कि यदि कोई मनुष्य इन बातों में कुछ बढ़ा है तो परमेश्वर उन विपत्यों को जो इस पुस्तक में लिखी है उस पर बढ़ाएगा और यदि कोई इस भविश्य द्वानी की पुस्तक की बातों में से कुछ निकाल डाले तो परमेश्वर उस जीवन के पेड और पवित्र नगर में से जिसकी चर्चा इस पुस्तक में है उसका भाग निकाल दे जो इन बातों की गवाही देता है वो ये कहता है हाँ मैं शिक्र आने वाला हूँ आमीन आमीन हे प्रभु येशू आ प्रभु येशू का अनुग रहे पवित्र लोगों के साथ रहे आमीन एक के जिसका के बातों के साथ ऍवाण कि लेवारा वे टार्भू हो एका के जिसका का कि अुध एकर सक्रवारा के येशू mac